पे port forward करने के लिए हम port 80 और 443 यूज़ करेंगे। उसके पहले सबसे पहले अपने router पे जाएँ one ninety two dot one sixty eight dot one one पे और log in कर लें। उसके बाद एप्लीकेशन पे जाएं और Advance NET इस पर क्लिक करके virtual server पे क्लिक करके ऐड सर्वर, उसके बाद अपना H T T P S add कर लें। Server I P पे आपका कंप्यूटर का I P रहेगा और यहाँ पे H T T P address पे ऑटो सिलेक्ट हो जाएगा। एक्सटर्नल और internal, external start और End Port same रहेगा और Server IP पे आपका वही आपका मशीन आईपी रहेगा जिस पे आपका कोई web server चल रहा हो। ओके, इस पे भी Enable कर लें। ये HTTPS का port है, इसको Save और Apply कर लें। देखिए दोनों ऐड हो गए हैं, 80 और 443। तो उसके बाद जो ये DMZ है इस, इसको मैंने ऑफ़ कर रखा है, इसको ऑन नहीं किया है। तो आप देख सकते हैं DMZ मेरा डिसेबल्ड है। और इसमें ज़रूरी है कि आपका कोई ना कोई web server run होना चाहिए इस पर, तभी port forward होगा। उसके बाद चलो हम एक वेबसाइट भी चला के दिखाते हैं इस पर। सबसे पहले हम अपना आईपी देख लेते हैं। ये मेरा डायनेमिक आईपी है, मैंने कोई स्टैटिक आईपी नहीं लिया है, तो रिस्टार्ट होने पे चेंज हो जाता है। तो इसको हम कॉपी कर लेंगे और इसको हम cloudflare पे जाके एक नया रिकॉर्ड बनाएंगे, ए रिकॉर्ड। मेरा डोमेन मैंने पहले ले रखा है तो उसका हम सब डोमेन यूज़ करेंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे अपना आईपी एड्रेस का ये आईपी पेस्ट कर लेंगे और इसको Save कर लेंगे। देखिए proxy status on है और इसको मैंने Save कर लिया, ये Save हो गया है। देखिए ए टाइप है, नेम है होम और अपना आईपी ये है, कंटेंट पे आईपी रहेगा। ठीक है, ये आईपी हो गया है। इसको आप अभी हम अपना जो ये है डोमेन, इसको हम इंजिनेक्स प्रॉक्सी मैनेजर पे रजिस्टर करेंगे। तो ये इंजिनेक्स प्रॉक्सी मैनेजर हमारा docker पे है। आप चाहे तो आ, कोई दूसरा टूल यूज़ कर सकते हैं, पर हमें मैंने अपना जितना भी जो wordpress का वेबसाइट है docker पे रन किया है, तो इसलिए हम इसमें ssl और डोमेन हम यहीं पे यूज़ करेंगे। देखिए हमने डोमेन ऐड कर लिया है और ये फॉरवर्ड होस्ट नेम हमारा ये लैन आईपी पे फॉरवर्ड कर लेगा, अंदर ही अंदर कंप्यूटर में ये फॉरवर्ड कर लेगा। ठीक है, अब ssl पे जाते हैं। यहाँ से हमने ssl नहीं ऐड किया है, इसके लिए हम जाएंगे डायरेक्ट ये ssl certificate पे और यहाँ से ऐड करेंगे ssl। ठीक है, यहाँ पे DNS challenge पे इस पे मैं यूज़ कर रहा हूँ, तो डोमेन नेम पे आपका ये वाइल्ड कार्ड डोमेन मैं यूज़ कर रहा हूँ इस पर। तो सबसे पहले स्टार डॉट, तो अपना डोमेन के आगे जो भी डोमेन रहेगा उस सब पे ये ssl काम करेगा। ये रीचेबिलिटी तो अभी नहीं आ रही है, चलो कोई नहीं। और अपना ईमेल डाल लें और DNS challenge पे एक्सेप्ट कर लें। और मेरा है cloudflare, तो इस पर मैंने cloudflare कर लिया और I agree पे सिलेक्ट कर लिया।
और यहाँ पे ये डमी आपका ये टोकन है, ये इस पर आप अपना क्लाउडफ्लेयर से टोकन निकाल के यहाँ पे टोकन डाल दें। तो हम जाएंगे क्लाउडफ्लेयर पे, तो इसके लिए ओवरव्यू पे जाके और नीचे राइट साइड पे आएगा डीएनएस दिखाएगा यहाँ पे गेट your API token, हाँ इस पर क्लिक करना है, ठीक है। और इसके बाद क्रिएट टोकन पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्रिएट टोकन पे आप क्लिक कर लीजिए। इसके बाद एडिट डीएनएस जोन पे जाके यूज़ टेम्पलेट में क्लिक करना है और यहाँ पे ये जोन रिसोर्सेज पे जाके अपना स्पेसिफिक जोन में अपना जो आपका ये डोमेन रहेगा उसको सिलेक्ट कर लेना है और कंटिन्यू कर लेना है। और यहाँ पे अपना क्रिएट टोकन कर लेना है और आपका टोकन यहाँ पे आ जाएगा। इसको सिंपली कॉपी कर लो, ये है। और जो डमी टोकन था उससे ये रिप्लेस कर लो। अगर इसको रिप्लेस, इसको आपको सेव करना है तो आप सेव भी कर सकते हैं इसको। तो ये है, सेव हो गया। अब अपना ये इंजनेक्स प्रॉक्सी मैनेजर पे जाके इसको हम रिप्लेस कर लेंगे, ठीक है। डमी टोकन पुराना वाला था, इसको हटा के ये रिप्लेस भी हो गया। अब ये सेव कर लो इसको। तो ये टाइम लेगा, पाँच से छः मिनट तक टाइम लेगा ये बैकग्राउंड में होने के बाद। जो ये है प्रॉक्सी स्टेटस, इसको ऑफ़ कर लें, नहीं तो ये वेबसाइट बहुत स्लो चलती है, तो कंटेंट लोड भी नहीं होता है। तो आपको डायरेक्ट चलाना है बिना आ, ये क्लाउडफ्लेयर के प्रॉक्सी के। चलो वर्डप्रेस डालते हैं। ये वर्डप्रेस मेरा docker पे चल रहा है और ये मेरा एक्सटेंशन। तो इस पर देख आ, आपका ग्लोबली चल रहा है कि नहीं ये पता चल जाएगा। तो इस पर हम H T T P S use करेंगे और डोमेन नेम वही रहेगा, home dot I star dot com. तो देखिए ये लोड हो चुका है हमारा वेबसाइट, जो कि BSNL पे रन हो रहा है हमारे घर पे, अपना नॉन स्टैटिक IP Address पे, ठीक है। तो ये है, सही सही चल रहा है। ये स्क्रॉल डाउन करने पे, पे भी पूरा ये लोड हो रहा है और अबाउट पे जाके भी ठीक ठाक चल रहा है। तो देखिए पोर्ट फॉरवर्ड तो हो गया है BSNL पे, और हमने इस पर एक वेबसाइट भी चला दी है अपने घर से। इसको आप कहीं से भी एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है। Thank you for watching, धन्यवाद।